चक्रवाती तूफान फानी को लेकर ओडिशा हाई अलर्ट पर है सुबह से ही तेज हवाओं के साथ बारिश शुरू हो गई है फानी तूफान के पहुचने से पहले ही ओडिशा के तटिये इलागों से 12 लाग से भी अधिक लोगों को सुरक्षित स्थान पर भेज दिया गया है फानी तूफान के चलते जहां रेलवे ने 223 ट्रेनों को रद किया है वही भुवनेश्वर और कोलकाता एरपोर्ट को भी बंद कर दिया गया है मौसम विभाग के मुताबिक चक्रवाती तूफान फानी का ओडिशा के करीब 10,000 गाउं पर असर पड़ेगा किसी भी स्थिती से निपटने के लिए तीनों सेनाओं समेट NDRF और SDRF मौके पर तैनात है तर्टिये इलाकों में रहने वाले लोगों से घरों से नहीं निकलने की सलहा दी गई है गुरुवार को ओडिशा के मुख्य मंत्री नवीन पतनायक और प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने तैयारियों का जायजा लिया बुरो रिपोर्ट गो निउस